लड़कियों को समझना बैहत मुश्किल होता है, ऐसी बाते अक्सर सुनने को मिलती है। हाला कि लड़कियों को समझना इतना मुश्किल भी नहीं, जितना की आम तोर पर समझा जाता है। अगर आपको लड़कियों और महिलाओं से जुड़ी कुछ बुनियादी बाते पता है तो आप आसानी से उन्हें समझ सकते हैं आज इस वीडियो में हम महिलाओं एवम लड़कियों से जुड़े कुछ मनुविज्ञानिक तथ्य बताएंगे जिनसे आपको उन्हें समझने में काफी मदद मिलेगी और आप अपने रिष्टे को और भी मजबूत बना सकेंगे तो चलिए शुरू करते हैं लड़कियों को ऐसे लड़के पसंद होते हैं जो उनकी पसंद का ख्याल रखते हैं और उनकी ज़्यादतर बातों को मानते हैं लड़कियां उन लड़कों या उन लोगों को पसंद नहीं करती जो उन पर विश्वास नहीं करते खास कर तब जब वह अपना रिष्टा इमानदारी से निभा रही हो प्रेम संबंद में आने के बाद लड़कियां अपने गंबीर पार्टनर को सामानने बनाने की कोशिश करती हैं क्योंकि उन्हें रिष्टों में ज़्यादा गंबीरता नहीं पसंद मोनविग्यानिक रूप से लड़कियां शारीरिक संबंद बनाने के लिए ज़्यादा उत्सुक होती है जबकि इसके विपरित शारीरिक संबंद बनाने को लेकर बाहर से उनकी निश्यदात्मक प्रवर्थी होती है लड़कियां लड़कों के मुकाबले ज़्यादा देरेवान होती है वे हर परिस्तिती में अपने देरे को खायम रखना चाहती है और इसके लिए बहुत ज़्यादा प्रियास भी करती है जबकि इसके विफरित लड़के उतावले होते है लड़कियों को बाते करना बहुत ज़्यादा पसंद होता है वैं दूसरे मनोरंजन साधनों का सारा लेने की बजाए डेल सारी बाते करना बहुत ज़्यादा पसंद करती है पुर्षों के मुकाबली लड़कियों को इंतजार करना पसंद नहीं होता लड़किया किसी चीज का इंतजार करने की बज़ाए उसे दूसरे से रिपलेस करने में ज़्यादा विश्वास रखती है लड़किया अपने प्रेमी की बात को तबी तक गंबीरता से लेती है लड़कियों के बात बहुत पसंद आती है कि जब कोई लड़का उनसे किसी बात पर सला ले लड़किया अपने पार्टनर का हाथ पकड़कर उन्हें महसूस करना ज़्यादा पसंद करती है पुर्शों के मुकाबले लड़कियों को सर्प्राइज गिफ्ट ज़्यादा पसंद आते हैं नए और अंजान लोगों के साथ लड़किया ज़्यादा दर चुपचाप रहती हैं लड़किया मुका देखते ही अपने फेसले बदल देती हैं लड़किया परिस्तिती के साथ बदलने पर ज़्यादा विश्वास रखती है जबकि दरणिश्चे लड़के परिस्तिती के साथ नहीं बदलना चाते लड़कियों की इच्छा शक्ती और दरणदा लड़कों के मुगाबले बहुत कम होती है लड़किया जल्दी किसी काम को लेकर दरणिश्चे नहीं कर पाती है अगर कोई लड़की आपको दूर से देखे लेकिन पास पौशते ही किसी और जगे देखने का बहाना करे तो समझ जाईए वह आपको पसंद करती है अगर कोई लड़की आपसे सचे दिल से ब्यार करती है तो आपके लिए किसी भी हद तक जा सकती है चाहे वे अपने माता पिता से लड़ाई क्यों ना करनी पड़े लड़किया अपने पहले ब्यार को जिंदिगी में कभी नहीं भूलत लेकिन उसके बाद उसकी जिंदिगी में कोई भी आए उन्हें भूलना उनके लिए चुटकी बरका खेल है जो लड़किया पैसो को ब्यूटी प्रोडक्ट्स के मुकाबले खाने में ज़्यादा खर्च करती है एसी लड़कियां दूसरी लड़कियों के मुकाबले ज़्यादा क्यूट होती है लड़किया किसी भी चीज़ को बहुत इमोशनली सोचती है इसलिए किसी भी बात का सबसे अच्छा सोलुशन मिंटों में उनके पास मिल जाता है अगर कोई लड़की किसी लड़के के परिवार से मिलना चाती है तो इसका मतलब यह है कि वे उस लड़की के साथ रिलेशन्शिप में बहुत ज़्यादा सीरियस है लड़कों की अबेक्षा लड़किया ज़्यादा भावुक होती है और बाद बाद पर उनकी भावनाएं उमड़ाती है लड़किया कभी भी लड़कों से अपने अफेर के बारे में बात करना पसंद नहीं करती क्योंकि लड़के हमेशा अपने कुछ खास पलों को अपने तकी सीमित रखती है अगर वे लड़कों को इस बारे में बताती हैं तो वो पूरी तरह से सच नहीं होता है अगर कोई लड़की एकदम से कुछ दिनों से साइलेंट है इसका मतलब ये है कि उसके साथ उसकी उमीद के विपरिश किसी ने जरूर कुछ बहुत जादा ही गलत किया है जिसके कारणवे अंदर ही अंदर खुद गोख हो चुकी है लड़कें ज़्यादा जजबाती लड़कों के साथ रिष्टा बनाने में बहुत कम विश्वास करती है जबकि उन्हें रिलेशन्शिप को सामाने रूप से लेने वाले लड़के ज़्यादा पसंद आते है लड़कें के मन में कोई भी बात नहीं पस्ती ये बात 100% सच है क्योंकि लड़कें 47 घंटे से ज़्यादा सिक्रेट बाते अपने पास नहीं रख सकती इसे पहले ही ये दूसरे को शेर कर देती है क्योंकि बातों पर जल्दी विश्वास ना करें क्योंकि ये लड़कों से ज़्यादा जूड बोलती है अगर कोई लड़की पूरे दिन लव सोंग सुनती है तो इसका मतलब उस लड़की की जिंदगी में कोई ओरा आ चुका है यानि वह लड़की किसी लड़के से प्यार करती है 80% से ज़्यादा लड़किया जब दर्द में होती है तो वो किसी को नहीं बताती लेकिन वह ये भी चाती है कि सामने वाला उससे पूछे कि क्या हुआ है अगर कोई लड़की किसी लड़के से बेहत प्यार करती है तो भी वह उसे बताना नहीं चाहती बलकि वह चाहती है कि लड़का खुद उसके प्यार को महसूस कर ले लड़के की जरुष कभी पूरी नहीं हो पाती है लेकिन सबसे दिल्चस्म बात यह है कि उन्हें खुद को पता नहीं होता कि उन्हें क्या चाहिए लड़कियों को बेबी कहने पर लड़कियों के मस्तिश्क पर सकारात्मक प्रबाव पड़ता है जिससे उनका तनाव पहुत कम हो जाता है लड़किया ऐसे लड़कों को बिलकुल भी पसंद नहीं करती जो गलत शब्दों का इस्तमाल करते हैं या फिर गंदी बाते करते हैं हर लड़की चाहती है कि उसका boyfriend सबसे अलग हो लेकिन वह यह खुद नहीं जानती कि सबसे अलग का मतलब क्या होता है लड़किया आम तोर पर उस लड़के के साथ ज़्यादा देर तक आखें नहीं मिला सकती जिसे वह बहुत पसंद करती हैं अगर कोई लड़की आपसे बात करते समय डरती है या उसकी सांसे फूलती है तो इसका मतलब है कि वह आपसे बहुत प्यार करती है लेकिन बोलने से डरती है लड़कियों को किसी को सला देना पसंद है लेकिन उन्हें किसी से सला लेना बिल्कुल पसंद नहीं है लड़कों के मुकाबले लड़के अधिक जिद्धी होती हैं इसका मुख्य कारण है कि लड़के जदा इमोशनल होती है लड़कों को वैसे लड़के जदा पसंद होती है जो समझदार होती है लड़किया लड़कों के मुकाबले किसी भी दूसरे इंसान पर बहुत जल्दी बरोसा कर लेती है